Hello everyone, the topic we will cover today IMNCI. IMNCI ANM first year से पीडियाट्रिक से लिया गया टॉपिक है, जिसमें कि कुछ स्ट्रेटजीज या फिर मैनेजमेंट जिसको बोलते हैं वो बताया गया है कि पाँच साल से कम शिशु का या बच्चे का कैसे हम लोग सही तरीके से प्रबंधन करते हैं उनकी बीमारियों का। तो IMNCI का मतलब होता है integrated management of child neonatal and childhood illness. तो इसमें क्या किया गया है, मीन्स बच्चे या शिशु की सही देखभाल या प्रबंधन। तो इसका सही सही मतलब है कि पाँच साल से कम उम्र का बच्चा है जिसको कि प्राथमिक उपचार के बाद क्या है, अगर ज़रूरत हुई तो अगले जगह इलाज के लिए भेजना है, मैनेजमेंट के लिए भेजना है। अगर ज़रूरत नहीं हुई तो बच्चे को माँ के साथ परामर्श दे करके घर भेजना है। तो ये हम करते कैसे हैं ये जानेंगे, इसका उद्देश्य क्या है ये पता होना चाहिए। तो इसका उद्देश्य क्या होता है, तो सबसे पहले अगर देखा जाए तो किसी भी प्राथमिक चिकित्सक चिकित्सक जो होता है या नर्स होती है या ANM होता है, उनकी प्रबंधन कौशल को सही से डेवलप होने के लिए, मीन्स विकसित होने के लिए ये एक प्रक्रिया को अपनाया गया है। या फिर परिवार या समुदाय के जो स्वास्थ्य हैं और या फिर यूं कहा जाए कि जो बीमारियां हैं उनको कम करने के लिए ये इनका उद्देश्य है। अब इन उद्देश्य के साथ आगे बढ़ने के लिए कुछ प्रक्रिया अपनानी पड़ेगी। तो वो प्रक्रिया कौन सी है? सबसे पहले जब प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर कोई शिशु या पाँच साल से कम उम्र का बच्चा आता है तो उसको उसकी हिस्ट्री मीन्स उसका नैदानिक इतिहास क्या है वो लेना चाहिए। उसके सहारे हमें ये पता चलेगा कि बच्चे को क्या दिक्कतें हो रही हैं और किस तरीके के प्रबंधन की आवश्यकता है। अब एक नर्स है, उसको इस प्रक्रिया में सबसे पहले एक बच्चे की शारीरिक परीक्षण करना है, उसका नैदानिक इतिहास लेना है। अब इसके बाद वो ये सुनिश्चित करेगी कि जो बच्चा आया है उसका इलाज प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर संभव है या नहीं। दो तरीके से उसको विभाजित कर लेगी। जो पहला होगा स्वास्थ्य चिकित्सा संभव है, दूसरा नहीं संभव है। अब एक एक करके दोनों की बात करेंगे। अगर संभव नहीं है मीन्स प्राथमिक चिकित्सा पे अगर जो प्रबंधन है वो संभव नहीं है, तब क्या करना है? तब उस बच्चे को प्राथमिक सहायता दे करके और वहाँ पर उपलब्ध जितना साधन है उसके साथ बच्चे को आगे की जो है अच्छे रेफरल सिस्टम के हिसाब से उसको सरकारी अस्पताल या फिर अगर घर वाले चाहते हैं तो फिर प्राइवेट अस्पताल में उसको ट्रांसफ़र करना। ये क्या है, अगर इलाज संभव नहीं है वहाँ पर तब करते हैं ऐसा। अगर इलाज संभव है तब क्या करना है? अगर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर इलाज संभव है तब बच्चे को आ, सबसे पहले उसको, उसकी माँ को उसकी हालत के बारे में बताते हैं कि ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। इस बारे में उनको थोड़ा सा उनको परामर्श देते हैं, उनकी काउंसलिंग करते हैं। उसके बाद जो इलाज उस बच्चे को ज़रूरत है उसके हिसाब से उसको दवाइयाँ देते हैं। अगर किसी भी आईवी फ्लूइड या फिर किसी भी आ, ऐसी मेडिसिन की ज़रूरत है जो कि नसों के द्वारा जाना है तो वहाँ पे क्या है, हॉस्पिटल में ही उसको दे देते हैं। बाकी दवाइयाँ माँ को समझा देते हैं और दोबारा जब बच्चा, बच्चे की दवाई जितनी दी है वो ख़त्म हो जाए या फिर तीन दिन या पाँच दिन के कोर्स के बाद उसको घर से दोबारा आने के लिए बोलना है, दोबारा डॉक्टर से परामर्श लें, ऐसा उसकी माँ को बोलना है। और उसके बाद बच्चे को एक बार फिर से चेक करना है और उनको घर भेजना है। घर भेजने के साथ साथ ही रिकॉर्डिंग और रिपोर्टिंग करनी है। अगर आपने बच्चे को किसी अच्छे आ, किसी दूसरे हॉस्पिटल में रेफ़र किया क्योंकि इलाज संभव नहीं था तो वो भी रिकॉर्ड करना है। अगर बच्चे को आपने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर ही सहायता दी है तो वो भी आपको रिकॉर्ड करना है। अब इसमें एक नर्स का क्या रोल होता है, ये तो हो गया विभाजन प्रक्रिया और कैसे आप सहायता देंगे उसकी प्रक्रिया। अब देखते हैं कि एक नर्स का क्या रोल हो सकता है इस सारे स्ट्रेटजी में, इस सारे प्रबंधन में। तो एक जो नर्स होती है वो सबसे पहले उसका रोल जब एक बच्चा आता है वहीं से स्टार्ट हो जाता है कि उसका इतिहास लेना है, उसका शारीरिक परीक्षण करना है, उसके हिसाब से उसको क्या है विभाजन करना है। ये एक नर्स का रोल है। अब जो नर्स होती है उसको स्वास्थ्य शिक्षा देना है माँ को, और जो बच्चा वहाँ पर आया है उसका पूर्ण रूप से सही तरीके से इलाज करना है। और जब बच, इलाज के दौरान बच्चे को, मतलब जब बच्चा हॉस्पिटल में है तब उसकी पूर्ण रूप से देखभाल करनी है। अब अगर जो माँ और बच्चा है वो क्या है पूरी तरीके से संतुष्ट हो गया, उसको घर भेज दिया, तो इस तरीके के केस को जब आप किसी समुदाय में जाते हैं तो वहाँ पर क्या है स्वास्थ्य शिक्षा के रूप में आप बता सकते हैं कि किस किस तरीके से ये स्ट्रेटजीज होती हैं, ये प्रबंधन होते हैं, ताकि जो समुदाय के लोग हैं वो जागरूक रहें। उनको बताना है कि अगर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर इलाज संभव होगा तभी दिया जाएगा, अन्यथा क्या है दूसरे अस्पताल में उनको भेजा जाएगा और पूर्ण रूप से इलाज दिया जाएगा। इससे जो स्वास्थ्य का स्तर होता है वो सही रहता है। तो एक नर्स का मुख्य रोल है कि स्वास्थ्य के स्तर को सही रखे।
सो, मैंने आपको बताया कि IMNCI क्या होता है, इसमें कितने वर्ष तक के बच्चे का इलाज होता है या किस तरह का प्रबंधन किया जाता है, कितने भागों में विभाजित किया जाता है, उद्देश्य क्या है और एक नर्स को क्या-क्या करना चाहिए। So that is today for our topic. This is Kirti signing off. Bye for the next video.